Jitiya Vrat Katha एक धार्मिक कथा है जिसमें माताओं ने अपने पुत्रों की दीर्घायु के लिए भगवान जीमूतवाहन की पूजा और व्रत किया। इस कथा के अनुसार एक समय की बात है जब पांडवों के पुत्रों को अश्वत्थामा ने मार डाला। पुत्र शोक से पीड़ित होकर पांडवों की पत्नी द्रौपदी ने आर्षि धौम्य से पुत्र सुख के लिए कोई उपाय पूछा। धौम्य ने उन्हें जितिया व्रत करने का मंत्र सुनाया, जिसमें महिलाओं को सूर्योदय से सूर्यास्त तक पानी सहित कुछ भी नहीं खाना होता है। साथ ही साथ महिलाओं को पेड़ पौधों, पक्षियों, पशु पक्षियों, मनुष्यों, सर्पों, मेढकों, मक्खियों, मकड़ियों, मक्खन लेने की मशीनें, मक्खन लेने की मल्लिका, मक्खन लेने की मल्लिका के पति, मक्खन लेने की मल्लिका के पुत्र, मक्खन लेने की मल्लिका के पुत्र की पत्नी, मक्खन लेने की मल्लिका के पुत्र की पत्नी के पुत्र, मक्खन लेने की मल्लिका के पुत्र की पत्नी के पुत्र की पत्नी, मक्खन लेने की मल्लिका के पुत्र की पत्नी के पुत्र की पत्नी के पुत्र का समर्पण करना होता है। द्रौपदी और पांडवों की पत्नियों ने इस व्रत को पूरी श्रद्धा से किया और भगवान जीमूतवाहन की कृपा से उनके पुत्रों को जीवन दान मिला। इसी प्रकार इस कथा में और भी कई प्रसंग हैं जिनमें महिलाओं ने जितिया व्रत करके अपने पुत्रों की रक्षा की है। इस कथा से हमें यह सीख मिलती है कि मां का प्यार, प्रार्थना और विश्वास कितना शक्ति शक्तिशाली होता है जो कि हर मुसीबत से बचाता है।